Hey guys welcome back to my YouTube channel. Guys आज के इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं एनएससी के प्रीवियस ईयर के paper है, वो कैसे डाउनलोड करना है। तो गाइज़ यहाँ पे आप सभी से एक ही रिक्वेस्ट है, चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन को प्रेस कर लेना है, ताकि एनएससी की ऑनलाइन क्लासें हैं वो हम स्टार्ट करने जा रहे हैं, ताकि आप एनएससी की क्लासें हैं वो लगा सको। और इसके साथ में ही Agriculture की एनी अपडेटेड है, जैसे Agriculture की जॉब है, लेटेस्ट अपडेट है, वो आप सभी को चैनल के माध्यम से पता चले। हमारा ऑफिशियल चैनल है Agri By Manoj Sir YouTube channel name है। तो गाइज यहाँ पे सबसे पहले आप सभी पूछ रहे हैं कि सर ट्रेनीज मेट का paper जो ट्वेल्थ पास वाली भर्ती है उसके ज़्यादा पूछ रहे हैं, उसके paper हैं क्या, कुछ ज़्यादा पूछ रहे हैं सीनियर ट्रेनीज Agriculture के paper हैं क्या। तो गाइज आपके सामने ये paper मैंने ओपन कर रखा है और इसको डाउनलोड करने का कैसे है वो आप सभी को बता देता हूँ। इसके साथ में आप सभी के लिए एक इम्पोर्टेंट न्यूज़ है वो भी बताऊंगा। तो गाइज इन पेपरों को डाउनलोड करने का लिंक है वो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, वहाँ से जाकर डाउनलोड कर सकते हो। इन सब का लिंक है वो अलग-अलग बनाया हुआ है मेरा। जैसे यहाँ पे देखिए ट्रेनीज Marketing paper है, यहाँ पे ट्रेनीज Agriculture का paper है, ट्रेनीज जो Agriculture Storage है उसका paper है, ट्रेनीज मैट यहाँ पे यानी कि ट्रेनीज मैट Agriculture के paper है। तो इस तरह से यहाँ पे है वो paper दिखाए हुए हैं, तो आप वहाँ से जाकर डाउनलोड कर सकते हो। देखिए अब गाइस बात करेंगे कि एनएससी एग्ज़ाम्स के रिगार्डिंग आप सभी नोट्स प्रोवाइड कराना चाहते हो या उपलब्ध यानी कि लेना चाहते हो, तो आप सभी से एक रिक्वेस्ट है, आप हमारे Telegram Channel में जाइए, वहाँ पे आप सभी को अपलोड कर दिए जाएंगे, वहाँ से जाकर डाउनलोड कर लेना। वहाँ से जाकर बायोलॉजी के जैसे ट्वेल्थ पास वाले हैं तो बायोलॉजी का सिलेबस होता है, उसके साथ में रीजनिंग होती है और यहाँ पे Agriculture होती है, तो वो अपलोड कर दिया जाएगा। और वहाँ पे ट्रेनीज़ के लिए यहाँ पे Agriculture है वो अपलोड कर दी जाएगी। बाकी कोई भी अदर अदर जैसे सिलेबस है उसी अकॉर्डिंग आप सभी को चैनल में अपलोड कर दी जाएगी, यानी कि Telegram Channel में अपलोड कर दी जाएगी। अगर आप सभी को लिंक ओपन नहीं हो रहा है तो आप सभी Telegram Channel में जाकर वहाँ पे सर्च कर लीजिए Agri By Manoj Sir, तो वहाँ पे जो हमारा चैनल आएगा उसमें ज्वाइन कर लीजिए। तो इतनी सी अपडेट थी, बाकी कोई भी अपडेट आएगी आप सभी को चैनल के माध्यम से बता दी जाएगी। धन्यवाद।